हेलो नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel TargetwithVikash में। दोस्तों आज हम लेके आए हैं UPSSSC FOREST GUARD EXAM और आपका लेखपाल और UP Police constable की जो भर्तियां आने वाली हैं उसके लिए आपका हिंदी का प्रैक्टिस सेट नंबर वन यानी कि मॉक टेस्ट नंबर वन लेके आए हैं। इसमें आपको पीडीएफ आपको फ्री मिल जाएगी। नीचे ग्रुप में आपका WhatsApp group number दिया गया है, उसमें आप जुड़ सकते हैं, उससे आपको पीडीएफ इसकी फ्री प्राप्त हो जाएगी। तो आपको यहाँ पर टॉपेस्ट क्वेश्चन जो आपके फॉरेस्ट गार्ड एग्जाम के लिए जो बहुत अच्छे बेस्ट क्वेश्चन बने, जो आपके कई बार एग्जाम में रिपीट होते हैं क्वेश्चन, उन्हीं क्वेश्चन को लिया गया है। तो आपके लिए यहाँ पे सॉल्व करनी सभी ऑल कॉम्पिटेटिव एग्जाम के यूपी ट्रिपल एस सी और यूपी के जितने भी एग्जाम हैं उनके सबके लिए बहुत ही बहुत इंपॉर्टेंट मॉक टेस्ट रहेगा ये। देखिए आप सारे क्वेश्चन सॉल्व करिए, फिर उसके बाद कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कितने क्वेश्चन आपके सही हुए हैं। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें। लिखा गया है किस शब्द का एक वचन और बहुवचन समान नहीं होता है। तो इसमें बताना है, चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें ऐसा कौन सा शब्द है जिसमें एक वचन और बहुवचन समान नहीं होता है। तो आपको इसका आंसर बताना होगा ऑप्शन नंबर डी। इसका ऑप्शन नंबर डी लड़का, लड़का, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही है। जितने लोग ऑप्शन नंबर डी कर रहे हैं उनका सभी लोगों का सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, क्रिया के जिस रूप में से व्यापार की विभिन्न स्थितियों, दशाओं या प्रतिक्रिया विशेष का बोध होता है उसे कहते हैं। तो उसे क्या कहते हैं आपको यहाँ पे बताना है। तो उसे हम पक्ष कहते हैं। क्या कहते हैं? पक्ष। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। हाँ, इसी इसी तरीके से आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपका, छात्र पढ़ते हैं और अध्यापक उन्हें देखते हैं। छात्र पढ़ते हैं और अध्यापक उन्हें देखते हैं, यह कौन सा वाक्य है? यह बताना है कौन सा वाक्य है। तो दोस्तों यह संयुक्त वाक्य, कौन सा संयुक्त वाक्य? जितने लोग ऑप्शन नंबर ए कर रहे हैं सभी सही क्वेश्चन, सभी लोगों का सही है, जितने लोग ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें यहाँ पे, तो जितने लोग ऑप्शन इसका क्वेश्चन नंबर यहाँ पे एक सौ उनतीस पे आ जाइए। शुद्ध वर्तनी वाला सब छाटिए। देख सभी लोग जितने लोग भी देख रहे हैं एक बार लाइक जरूर कर दीजिए, लाइक सब्सक्राइब और शेयर कर लें, जिससे भी जितने भी अभ्यर्थी देख रहे हैं एक बार जरूर शेयर कर दें और सभी लोग लाइक कर लीजिए। और जितने भी अभ्यर्थी नए इस चैनल पे हैं जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लें, ठीक है। चलिए शुद्ध वर्तनी शब्द का छाटिए। इसमें शुद्ध वर्तनी की बात करेंगे तो आपका इसमें भागीरथी यानी कि ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पे एक सौ तीस नंबर में देखेंगे, भागते भूत की लंगोटी भली, लोकर्थी का अर्थ क्या होगा? तो इसका अर्थ बताना है क्या होगा, तो इसका अर्थ क्या होगा? ऑप्शन नंबर इसमें सी सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाए। जिससे कुछ भी मिलने की आशा ना हो उससे जो भी मिल मिले मिल मिले ले लेना चाहिए, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी सही हो जाएगा। चलिए एक सौ इकतीस नंबर का आंसर दीजिए। ऐसे स्वरों का उच्चारण जो नाक और मुंह से होता है और उच्चारण में लघुता रहती है कहलाते हैं, तो उनको क्या कहते हैं? तो इसको आपको कहते हैं अनुशासिक, अनुनासिक, अनुनासिक। तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करिए, चलिए आप लोगों को पूरा यहाँ पे सही से दिखाई देता है। 132 नंबर क्वेश्चन और 133 नंबर क्वेश्चन का सभी लोग कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए, क्योंकि आप लोग काफ़ी रेड वर्णमाला से संबंधित और संधि भी पढ़ चुके हो एक बार, कई बार यहाँ प्रैक्टिस भी करा चुका हूँ। तो सभी लोग देखते हैं दोनों लोग दोनों क्वेश्चनों का आंसर कितने अभ्यर्थी सही दे। सभी जितने भी लोग देख रहे हैं सभी लोग एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। चलिए मैं इसका पढ़, निम्नलिखित युग्मों ध्वनियों ध्वनियाँ कौन सी हैं, युग्मक ध्वनियाँ कौन सी हैं। तो युग्मक ध्वनियाँ की बात करेंगे तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, जितने लोग दे रहे हैं अक्षुण्ण, ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा। चलिए किंचित, हम्म, किंचित शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा, तो इसका संधि विच्छेद बताना है। तो संधि विच्छेद जितने लोग इसका ऑप्शन नंबर ए कर रहे हैं किम धन चित, तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें चौंतीस नंबर की, जब एक मित्र को पत्र लिखा जाता है तो संबोधन में क्या लिखा जाएगा। सभी लोग बताइए, लेटर से संबंधित है, पत्र से आपके एग्जाम में एक से दो क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं, इसीलिए आपके मॉक टेस्ट में भी क्वेश्चन रखे गए हैं। तो प्रीवर लिखते हैं, बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर बी जितने कर रहे हैं वो सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, आप शायद कानपुर में, कानपुर के रहने वाले हैं, इस वाक्य में किस विराम चिन्ह का प्रयोग हुआ है। आप शायद कानपुर के रहने वाले हैं, इस वाक्य में किस विराम चिन्ह का प्रयोग हुआ है। 135 का आंसर दीजिए, तो प्रश्नवाचक चिन्ह, किसका, प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग हुआ है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें यहाँ पे, हिंदी व्याकरण में सभी तरह की संज्ञाओं को कितने भागों में बांटा गया है, कितने भागों में बांटा गया है, तो दो भागों में, कितने भागों में, दो भागों में बांटा गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें यहाँ पे, घोड़ा अभिरुक्त रहित बहुवचन क्या है, घोड़ा का बहुवचन क्या होगा, तो घोड़ा का बहुवचन की बात करें तो घोड़े हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें यहाँ पे, हम्म, सेज का तत्सम क्या होगा, सेज का तत्सम क्या होगा, शैया होगा, option number, option number B सही हो जाएगा। हाँ चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, राम ने रोटी खाई थी, इस वाक्य में कौन सा काल है। राम ने रोटी खाई थी, इस वाक्य में कौन सा काल है, तो कौन से काल की बात करें, मतलब खाई थी तो पूर्ण हो चुका है, खा लिया है उन्होंने, कंप्लीट हो गया है, तो कंप्लीट मतलब पूर्ण भूतकाल। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए लोगों के लिए, आप लोगों के लिए डिस्क्रिप्शन में ये दिया गया है join our Telegram link channel. ठीक है, एंड ये WhatsApp group जिससे बात कर रहे थे आप लोगों को, जिससे पीडीएफ प्राप्त हो जाएगी, तो ये WhatsApp group number दिया गया, सभी लोग इस ग्रुप पे मैसेज कर दीजिए। जितने लोग लेखपाल की तैयारी कर रहे हो लेखपाल लिख के मैसेज कर दें, जितने लोग यहाँ पे कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं कांस्टेबल लिख के तैयारी कर रहे हैं और ग्रुप मैसेज कर सकते हैं, और फॉरेस्ट गार्ड वाले ग्रुप हैं उसको आपके उसी ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा। ठीक है, तो इस ग्रुप पर अपना नाम लिख के मैसेज कर दीजिएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें। हाँ, सभी लोग जानकारी लेने, जितने लोगों ने, जितने नए अभ्यर्थी अभी तक जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है और इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कर दीजिए, लाइक जरूर कर दीजिएगा और बेल आइकन प्रेस करें जिससे कि नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो तो आपको आसानी से मिल सके। ठीक है, चलिए एक सौ चालीस नंबर क्वेश्चन की बात करें, प्राधिकारी के लिए सटीक अंग्रेजी शब्द है, बताइए इसका सटीक सटीक अंग्रेजी शब्द क्या होगा, सभी लोग बताइएगा। हाँ बिल्कुल, आप जितने लोग ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर दे रहे हैं, ठीक है, अथॉरिटी, यानी कि इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें यहाँ पे, गुरु, गुरु ही शिष्य को ज्ञान देता है, गुरु ही शिष्य को ज्ञान देता है, इस वाक्य में कौन सा कारक है, बताइए। कौन सा कारक की बात करें तो इसमें संप्रदान कारक है। कौन सा संप्रदान कारक, जितने लोग ऑप्शन नंबर ए दे रहे हैं इन लोगों का बिल्कुल सही है। चलिए अब गद्यांश से रिलेटेड क्वेश्चन है, यहाँ पे देख लेंगे 142 से 146 तक के आपको गद्यांश को पढ़कर इनका आंसर देना है। तो आपको गद्यांश इसकी पीडीएफ मिल जाएगी, वहाँ से आंसर कर सकते हैं। आप सभी लोग सारे क्वेश्चंस को 142 से 46 में ये होमवर्क है, इस गद्यांश को पढ़कर आपको होमवर्क में इसके कमेंट बॉक्स में इसके आंसर देने हैं आपको, ठीक है। तो आपको मैं दिखा दे रहा हूँ पूरा गद्यांश, यहाँ पे आप लोग स्किप करके वीडियो पढ़ सकते हैं, पूरा गद्यांश आपको दिखा दे रहा हूँ, पूरा स्किप करके यहाँ पे पढ़ सकते हैं। और फिर 142 से 146 तक के आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में देंगे, ठीक है, कमेंट्स बॉक्स। हाँ, एक सौ सैंतालीस नंबर पे आ जाइए। अब यहाँ से मैं कराता हूँ आपका, तो एक सौ सैंतालीस की बात करें, पुरुषवाचक सर्वनाम कौन सा भेद नहीं है, पुरुषवाचक सर्वनाम कौन सा भेद नहीं है, तो कौन सा भेद नहीं है, तो एक सौ सैंतालीस की बात करें तो इसका आंसर हो जाएगा आपका निम्न पुरुष, आपका ये नहीं होता है, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें यहाँ पे, व्युत्पत्ति के आधार पर सर्वनामिक विशेषण के कितने भेद हैं, सर्वनामिक विशेषण के कितने भेद हैं, तो आपके दो भेद होते हैं, कितने, दो, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन एक सौ उनचास नंबर की बात कर लें, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है, कौन सा वाक्य शुद्ध है, तो वाक्य शुद्ध की बात करेंगे तो वस्तुतः वह बड़ा आदमी है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही हो जाएगा और तीनों गलत हैं, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। 150 नंबर क्वेश्चन का आंसर देना आप लोगों को, सभी लोग एक बार लाइक कर दीजिएगा, सभी लोग एक बार लाइक करिए, फटाफट शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इसकी बात करेंगे, निम्न निम्नलिखित वाक्य युग्म के भेद कीजिए, तो परुष और पुरुष, परुष और पुरुष का इसका आंसर देना है आपको। तो परुष और पुरुष की बात करें तो परुष मतलब क्या होता है, कठोर, और पुरुष मतलब होता है नर, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो गई। हाँ, इस तरीके से दूंगा आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं, एक से दो नंबर में आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इस तरीके के एग्जाम की प्रैक्टिस करनी है। तो सभी लोगों को आपको पीडीएफ इसकी मिल जाएगी। सभी जितना अगर आपको सेशन पसंद आया है तो एक बार ज़रूर सभी लोग लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही ना भूलें। नेक्स्ट वीडियो आपको शाम को मिलेगा, नेक्स्ट पार्ट इसका, ठीक है। सभी लोग क्वेश्चन सारे करेंगे, देखिए कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कितने क्वेश्चन आप लोगों के सही हुए हैं। धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।